दिसंबर 22 क्रिस्त में मेरे प्यारे भाई और बहनों, आप सबों को जय यीशु। आज हम देखते हैं इंतजार, प्रत्याशा हमारे जीवन में क्षमा का अभ्यास करवाता है, है या नहीं? है ना? इंतजार की घड़ी लंबी होती है, आपने सुना होगा ना। हमें क्षमा का अभ्यास कराता है। छोटे-छोटे चीजों के लिए इंतजार करना हमें बड़े-बड़े चीजों को प्राप्त करने का प्रत्याशा के लिए प्राप्त करवाता है। यानी जब हम छोटे-छोटे चीजों के लिए इंतजार करने के लिए तैयार हैं तो देखिएगा आगे चलकर हम बड़े-बड़े चीजों के लिए इंतजार करने के लिए हम प्राप्त हो जाएंगे। ये सच है कि हमारे जीवन में जब छोटे-छोटे चमत्कार प्रभु को करने देंगे तब जाकर देखिएगा हमारे जीवन में प्रभु के द्वारा बड़े-बड़े चमत्कार जरूर होंगे। लेकिन, अ, समस्या यह है कि हमारे पास उतनी क्षमा नहीं है। जैसे हमने कल मनन किया था इंस्टेंट कॉफी के बारे में, मैं इंतजार नहीं कर सकता हूँ। मैं यहाँ पर इसे आगे बढ़ाने से पहले मेरे अपना जीवन का एक, अ, साक्ष्य देना चाहूंगी। यहाँ पर हम छोटे थे, मैं चौथी क्लास में पढ़ती थी, मेरा भाई पहली क्लास में, मेरी दीदी पांचवी पढ़ती। हम तीन बच्चे, मम्मी, अम, परिवार का कुछ माहौल ऐसा था कि पापा कंपनी से रिसाइन कर लिए थे और हमें घर की जरूरत थी, हम किराए घर में रह रहे थे। हमारा कुछ माहौल बहुत ही दर्दजनक था, हमें सब जरूरत थी एक घर की। तो मम्मी उस समय हम तीनों बच्चों को अपने निकट लेकर मम्मी ने कहा कि बच्चे देखो बेटा, आ, क्या तुम्हें अपना एक घर चाहिए? तो हमने सबने कहा हाँ, हमें अपना एक घर चाहिए, क्योंकि पहले हम क्वार्टर्स में रहते थे, अच्छा सा हमारा अपना घर था। अभी अचानक किराए घर में रह रहे, छोटे से घर में रह रहे, हमसे हमको कुछ लगता था। फिर मम्मी ने कहा तो चलिए हम इंतजार करते हैं, हम नौ महीना के पहला शुक्रवार हम रोज चर्च जाएंगे, उपवास करते हुए जाएंगे। देखिए हम चौथी में पढ़ते हैं, मम्मी ने हमसे उपवास कराया था, हम उपवास कर कर प्रार्थना करते हुए जाएंगे और रोज प्रभु से बोलना, प्रभु हमारा इंतजार है, हमें एक छोटा सा घर दोगे ना, हमें अपना एक घर दोगे ना, ऐसे पूछते जाना। बच्चों की प्रार्थना जरूर सुनी जाती है। और ऐसा मम्मी ने हमें इंतजार किया। मेरे प्यारे भाई और बहनों, दो महीने के पहले शुक्रवार हम चर्च गए। पैदल ले जाती थी मम्मी, थोड़ा थोड़ा सा दूर था। मम्मी बोलती थी हम गाड़ी घोड़ा नहीं जाएंगे, पैदल ही जाएंगे। वो त्याग सब मायने देता है। और हम ऐसे गए। जानते हो, तीसरे महीने के शुक्रवार के पहले जिस घर में हम किराए से रह रहे थे, वो किराए घर का मालिक खुद मम्मी के पास आके कहता है कि कितना दिन तुम अभी ऐसे किराए से रहोगे, मेरे लिए अपना एक घर है वो मैं दे देता हूँ, तुम ले लो और तुम बाकी देख लेना धीरे धीरे।
मेरे प्यारे भाई और बहनों, ये चमत्कार हुआ है कि नहीं? हम सबको इतना खुशी से हम अपने आप को समा नहीं सके। क्रिस्त में मेरे प्यारे भाई और बहनों, इंतजार लंबा जरूर होता है, उसका फल हमें देखने को मिलता है, लेकिन इंतजार हमें क्षमा का अभ्यास कराता है, विश्वास का अभ्यास कराता है। तो क्यों ना आज हम देखें लूकस का सुसमाचार अध्याय 12 पद संख्या 35 से 40 तक की घटना को भी हम जरा देखते हैं, जहां पर
मालिक कहता है, तुम्हारी कमर कसी रहे और तुम्हारा दीपक जलते रहे। तुम उन लोगों के सदृश बन जाओ जो अपने स्वामी की राह देखते रहते हैं कि वह बारात से कब लौटेगा, ताकि तब स्वामी आकर द्वार खटखटाए तो वे तुरंत ही उसके लिए द्वार खोल दे। धन्य है वे सेवक जिन्हें स्वामी आने पर जागता हुआ पाएगा।
कहीं इस बार का क्रिसमस हमें ऐसा अनुभव करा दे तो चलिए हम इंतजार करें, हम विश्वास के साथ इंतजार करें, हम भरोसे के साथ इंतजार करें, पूरी स्फूर्ति के साथ इंतजार करें, त्याग तपस्या के साथ इंतजार करें, जैसे हमने किया था। हमने घर आखिर तुरंत ही 2 महीने के अंदर एक अपना सा घर हमने हासिल कराया। आप भी हासिल करोगे। प्रभु ने जो आपके लिए ठहराया है उसे जरूर हासिल करोगे। इंतजार करते हैं।